Hello everyone, centre of mass का लेक्चर नंबर टू। आज का लेक्चर बहुत खास होने वाला है। क्यों? क्योंकि इसमें बात करेंगे centre of mass of distributed mass. और आज तुझे मैजिक वाली फील कराऊंगा कि कैसे हम लोग सवाल को एकदम जल्दी जल्दी बना लेते हैं। कॉन्सेप्ट एंड ट्रिक से भरा हुआ लेक्चर होगा। तो क्या करना है, रेडी हो जाना है और हमारा हैंड रिटन नोट्स लेके जरूर बैठोगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखो, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, पहले समझो। System of particle. System of particle दो तरह का होता है, एक बार रिव्यू कर देता हूं। एक होता है डिस्क्रीट सिस्टम। इसमें क्या होता है, मास जो है ना अलग अलग पॉइंट मास होता था। प्राय क्या होता था, पॉइंट मास, और वो डिस्क्रीट मतलब अलग अलग होता था और सबका एक centre of mass होता था, ये centre of mass. आज जो बात होगी कंटिन्यूअस सिस्टम, मतलब जैसे कि centre of mass या फिर रॉड, जैसे हुआ रिंग, जैसे हुआ डिस्क, जैसे हुआ स्फीयर, जैसे हुआ कोन, इस तरह का बॉडी। तो सबसे पहले हम लोग मास का डिस्ट्रीब्यूशन का कॉन्सेप्ट समझते हैं। क्या समझते हैं? मास डिस्ट्रीब्यूशन का कॉन्सेप्ट। तब हम लोग इसको ठीक से फील कर पाएंगे। तो स्टार्ट करता हूं। देखो, मास का डिस्ट्रीब्यूशन तीन तरह से हो सकता है, ध्यान से समझो। लीनियर मास डिस्ट्रीब्यूशन यानी मास लेंथ में फैला हो। इससे पहले हम लोग क्या पढ़ते थे, पॉइंट मास। पॉइंट मास का मतलब मास एक पॉइंट पर होता था। यहां पर क्या है, मास पूरे के पूरे रॉड में फैला हुआ है, किसी एक पॉइंट पर मास कॉन्सेंट्रेटेड नहीं है, मास यहां से लेकर यहां तक फैला हुआ है। तो इस तरह के मास डिस्ट्रीब्यूशन को बोलेंगे लीनियर मास डिस्ट्रीब्यूशन। यहां देखो, मास पूरे एरिया में फैला हुआ, जैसे डिस्क हुआ, स्क्वायर हुआ, रेक्टेंगल हो गया। इसमें क्या है ना, मास एरिया में फैला हुआ है या सरफेस पर फैला हुआ है, इसको बोलेंगे सरफेस मास डिस्ट्रीब्यूशन। तीसरा क्या हो सकता है, मास पूरे वॉल्यूम में फैला हुआ हो सकता है, जैसे क्यूब है, जैसे सॉलिड स्फीयर है, इस तरह का बॉडी में मास किस तरह से फैला हुआ है, पूरे वॉल्यूम में फैला हुआ है, इसको बोलेंगे वॉल्यूम मास डिस्ट्रीब्यूशन। क्लियर है? अब तीनों को एक बारी बारी से हम लोग समझते हैं। लीनियर मास डेंसिटी में टर्म का इस्तेमाल होगा लीनियर मास डेंसिटी, जिसको हम लोग लैम्डा से डिनोट करेंगे। क्या चीज से? लैम्डा से। और इसी को हम लोग बोलते हैं मास पर यूनिट लेंथ। क्या बोलते हैं? मास पर यूनिट लेंथ, ये भी बोलते हैं हम लोग। मास पर यूनिट लेंथ मतलब क्या हुआ, मास बाय लेंथ। क्या? मास बाय लेंथ, ये हुआ मास पर यूनिट लेंथ।
जैसे कि मान लेते हैं रॉड है, इसका मास एम है, लंबाई एल है। ये रॉड है, रॉड का मास है एम और लेंथ है एल, तो मास पर यूनिट लेंथ क्या होगा? वेरी गुड, पूरा मास लेंगे, जितना का मास लेंगे उतना का लेंथ ले लेंगे, मास पर यूनिट लेंथ। अच्छा ऐसा होगा तो क्या होगा बताओ तो। जैसे कि मान लेते हैं ये दूरी है dx, ठीक से समझोगे, और यहाँ इतना दूर का मास है dm, तो अब बताओ तो क्या लेंगे लेमडा का मान? Very good, mass per unit length है ना, तो dm मास, मास हुआ, और ये dm मास कितना लंबाई में है, फैला हुआ है dx लंबाई में, तो लेमडा हो गया dm बाय dx। Clear है? यानी मास पर यूनिट लेंथ यानी मास बाय लेंथ करना है, जितना का मास लेंगे उतना का लेंथ ले लेंगे। फंडा क्लियर? दूसरा देखो, यहाँ लिखा हुआ है सरफेस मास डिस्ट्रीब्यूशन। इसमें जो टर्म इस्तेमाल होगा, सबसे पहले इसको बोलेंगे सिग्मा से डिनोट करेंगे, इसको लेमडा से, इसको सिग्मा से। सिग्मा मतलब जैसे कि यहाँ पर लेमडा बराबर लीनियर मास डेंसिटी है, तो सिग्मा बराबर सरफेस मास डेंसिटी होगा। या इसका दूसरा क्या नाम होगा, इसका दूसरा क्या नाम होगा, जैसे मास पर यूनिट लेंथ था तो क्या होगा नाम, मास पर यूनिट एरिया। इसका मतलब हुआ मास बाय एरिया, क्या लिखेंगे, मास बाय एरिया। ये हुआ मास पर यूनिट एरिया। जैसे कि ये डिस्क ले लेते हैं, डिस्क, और डिस्क का रेडियस हम मान लेते हैं आर, कितना मान लेते हैं, आर मान लेते हैं डिस्क का रेडियस। तो पूरा का मास लेंगे तो पूरा का एरिया लेंगे, पूरा का एरिया हम ए लिख देते हैं, समझ में आ रहा है। और ए बराबर यहाँ क्या हो जाएगा, टोटल मास अगर एम है तो पूरा एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। अगर मान लेते हैं इसे समझाने के लिए, मान लेते हैं इसमें छोटा सा रिंग कट कर लेते हैं, समझोगे ध्यान से, अगर इसमें एक छोटा सा रिंग कट कर लेते, क्या रिंग, और उस रिंग का मास अगर डीएम होता और उस रिंग का एरिया डीए होता, तो क्या लिख देते हैं हम लोग, इसी को लिख देते डीएम बाय डीए। समझ में आया? अगर पूरा एम अगर एरिया ए में फैला हुआ है तो एम बाय ए, और पूरा डीएम एरिया डीएम फैला हुआ है तो डीएम बाय डीए कर देंगे। बहुत आसान है। अब बच गया volume mass distribution. Volume mass distribution में क्या टर्म का इस्तेमाल होगा, रो से डिनोट करेंगे इसको, क्या चीज से, रो से। और इसको बोलेंगे, जैसे इसको सरफेस मास डेंसिटी बोले ना, तो इसको क्या बोलेंगे, volume mass density. Yes, volume mass density. बाद वाला को कम ही जगह मिलता है, बाद वाले को बचा हुआ जगह मिलता है। मेहनत नहीं करोगे ना, बचा हुआ सीट मिलेगा पीछे वाला।
वॉल्यूम मास डेंसिटी, मतलब mass per unit volume, mass per unit volume. Mass per unit volume का मतलब mass by volume, yes mass by volume. अगर पूरा मास एम वॉल्यूम भी में फैला हुआ है तो एम बाय भी हो जाएगा। मान लेते हैं पूरे का वॉल्यूम भी है, पूरे का वॉल्यूम भी है तो मास एम है तो एम बाय भी हो जाएगा मास पर यूनिट वॉल्यूम। अगर मान लेते हैं इसमें छोटा सा स्फेरिकल सेल कट कर लेते हैं, क्या कट कर लेते हैं, स्फेरिकल सेल मान लेते हैं। सेल समझते हो, एक्स रेडियस में और एक डी एक्स मोटाई का इमेजिन करो एक बॉडी का, जैसे फुटबॉल हो गया तो क्या हो गया, रेडियस एक्स है, थिकनेस डी एक्स है, तो इसका रेडियस एक्स है, थिकनेस डी एक्स का एक सेल कट, समझ सकते हो कि नहीं, बहुत सारा सेल मिला के एक स्फीयर बन जाएगा, बिल्कुल। तो उसका मास हम मान लेते हैं डी एम है और उसका वॉल्यूम मान लेते हैं डी वी है, मान लेते हैं। तो क्या होगा, डी एम मास कितना वॉल्यूम फैला हुआ है, डी वी वॉल्यूम फैला हुआ है। तो इस प्रकार से हम लोग रो का मान भी निकाल सकते थे। क्लियर है? अब हम लोग एक एक करके इससे रिलेटेड क्वेश्चन को बनाते हैं, फिर इससे रिलेटेड, फिर इससे रिलेटेड करेंगे। मजा आया एकदम। आज का लेक्चर जो है ना, एकदम जादू वाला फीलिंग देगा तुम। सारा कॉन्सेप्ट एक एक करके दिमाग में सेट हो जाएगा। अभी थोड़ा सा पेशेंस रखोगे। अब देखो centre of mass कैसे निकालेंगे जब मास डिस्ट्रीब्यूटेड हो। क्या हो, मास डिस्ट्रीब्यूटेड हो, मास तो फैला हुआ हर जगह। तो इसमें क्या करेंगे ना, जैसा बॉडी रहेगा उसके हिसाब से डीएम कट कर लेंगे। क्या कट कर लेंगे, डीएम। और इस डीएम का सेंटर, इस डीएम का जो centre of mass होगा उसका पोजीशन वेक्टर होगा। डीएम का जो centre of mass होगा, ध्यान देना क्या बोल रहे हैं, डीएम का जो centre of mass होगा उसका एक पोजीशन वेक्टर होगा, बिल्कुल होगा। तो अगर हमको पूरा का centre of mass निकालना हो तो आर सी ओ एम मतलब इस पूरे बॉडी का centre of mass निकालना हो तो क्या करेंगे, डीएम इंटू आर कर देंगे और उसको इंटीग्रेट कर देंगे और डिवाइडेड बाय कर देंगे डीएम। जहां आर क्या है, वेयर are क्या है, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। वेयर are क्या है, R is centre of mass of DM. यहां अंडरलाइन कर रहा हूं मैं इस बात को, जब इसका इस्तेमाल करूंगा ना तब तुझे याद आएगा। सीधा सीधे समझो कि डीएम इंटू आर करेंगे, जहां आर जो है डीएम का centre of mass है। अभी वो फील आएगी नहीं, बस शब्द है, अभी तुम्हारे लिए शब्द है, फील नहीं है। कोई बात नहीं, आने दो वक्त, सब समझ लेंगे।
अब इसी में एक्स centre of mass निकालना होगा तब तो क्या करेंगे, डीएम लेंगे और डीएम का centre of mass का एक्स कोऑर्डिनेट ले लेंगे, इस तरह से कर देंगे और नीचे में डीएम को इंटीग्रेट कर देंगे। उसी प्रकार से वाई सीएम निकालना होगा तब, अब तो समझ में आ गया होगा क्या करेंगे, डीएम इंटू वाई ऐसे कर देंगे और नीचे रख देंगे डीएम। ये तो थ्योरी है, थ्योरी पढ़ने से क्वेश्चन नहीं ना बनेगा, तो क्या करना पड़ेगा, प्रॉब्लम बना के समझना पड़ेगा। देखो, यानी बात को ठीक से समझने के लिए एग्जाम्पल करना ही पड़ेगा। तो एग्जाम्पल करके देखते हैं। तो पहले लीनियर मास डेंसिटी से रिलेटेड बात को क्लियर कर लेते हैं। ये एक रॉड है, centre of mass of uniform rod है, एक रॉड है और इसका मास हम मान लेते हैं एम है और इसका लंबाई एल है। तो सबसे पहले क्या चुनोगे, यहाँ पर x बराबर जीरो ले लो और यहाँ पर x बराबर एल हो जाएगा, हो जाएगा ना, क्योंकि रॉड का लंबाई एल है। तो इसको ऐसा करते हैं, इसको x axis मान लेते हैं, इसको क्या करते हैं, इसको x axis मान लेते हैं, इसको x axis मान लेते हैं और इसको y axis मान लेते हैं। तो ऑब्वियसली centre of mass इसी लाइन में कहीं लाई करेगा, इधर तो जाएगा नहीं centre of mass. ये मोटाई को इग्नोर कर देना है। तो कैसे इसका centre of mass निकालेंगे, सोचो सोचो क्या बोले थे कि सबसे पहले एक डीएम कट कर लेना। क्या कट कर लेना है, डीएम। और उस डीएम का कट करने के बाद क्या करना था, देखो तो सबसे पहले डीएम कट करो ना, तो मान लेते हैं यहां से जाएंगे एक्स दूरी, और एक्स दूरी जाने के बाद एक छोटा सा पार्ट, एकदम छोटा सा, देखने में तो बड़ा लग रहा है लेकिन है बड़ा छोटा सा, डीएक्स कट लेते हैं और उस डीएक्स पार्ट का मास मान लेते हैं डीएम। अब सवाल उठता है कि इस डीएम का वैल्यू कितना होगा, डीएम का वैल्यू कितना होगा, डीएम निकलेगा तब ना, ऐसे कर दोगे डीएम इंटू एक्स, इधर हो जाएगा डीएम का इंटीग्रेशन। ये डीएम निकालना पड़ेगा। आप देखो डीएम कैसे निकालेंगे, हमने क्या सिखा था, लेमडा, लेमडा बराबर mass per unit length, M by L समझ सकते हो, और उसी लेमडा को डीएम बाय डीएक्स भी समझ सकते हो। फील आ रही है, फील आ रही है नहीं, तो डीएम बराबर क्या लिख देंगे, lambda into dx, lambda into dx. समझ में आई ना? ना ना ना, समझ में नहीं आया, चलो फिर से समझाता हूं। लेमडा यहां पर क्या है, लेमडा है मास पर यूनिट लेंथ। क्या है lambda, mass per unit length, मतलब यूनिट लेंथ का मास, कितना का, यूनिट लेंथ का। तो यूनिट लेंथ, यूनिट मतलब वन, यूनिट लेंथ का मास अगर लेमडा है तो डीएक्स लेंथ का मास कितना होगा, Lambda into d x. अब समझ में आ रहा है, यानी यूनिट लेंथ का मास अगर लेमडा है तो dx लेंथ का मास हो जाएगा लेमडा इंटू dx। Lambda क्या होता है? मास पर यूनिट लेंथ होता है। लेमडा क्या होता है? मास पर यूनिट लेंथ होता है। तो dx लेंथ का मास हो जाएगा लेमडा इंटू dx। क्लियर हो गया नहीं? यानी तो ऐसे भी समझ सकते हो मैथमेटिक्स से, वो तो फिजिक्स वाली फील्ड से बताया तुमको। मैथमेटिक्स से कैसे करेंगे? Lambda is equal to mass per unit length यानी एम बाय एल। ये पूरा का मास एम है तो पूरा का लेंथ एल है, यानी मास लेंगे रॉड का तो लेंथ भी लेंगे रॉड का, यस, इसलिए मास पर यूनिट लेंथ यानी एम बाय एल यानी डी एम बटा डी एक्स। और यहाँ से भी देखो डी एम बराबर लेमडा गुना डी एक्स हो गया, और उस लेमडा का मान चाहो तो बैठा सकते हो, उस लेमडा का मान बैठा दें एम बाय एल कर सकते हैं इंटू डी एक्स। ये हो गया मेरा डी एम। क्या हो गया? डी एम। अब एक्स यू एम निकाल लेते हैं, तो एक्स यू एम का वैल्यू देखो, एक्स यू एम मतलब डी एम इंटू एक्स करेंगे और डिवाइडेड बाय डी एम करेंगे, वेरी गुड, बराबर डी एम का वैल्यू फिट करना होगा, कर दो। डी एम का value lambda into D x, यही वाला रख देता हूं ना, ये वाला भी ले सकते हैं और ये वाला भी ले सकते हैं। तो डी एम का value lambda into D x ले लेता हूं, आई इंटू एक्स है, इंटू एक्स ऐसे ऐसे, और डिवाइडेड बाय डी एम है तो D M is equal to lambda into D x, ये ले लेता हूं मैं। लिमिट कहां से कहां रखेंगे? ये होता है लोअर लिमिट, ये होता है अपर लिमिट। इंटीग्रेशन जानते हो क्या? नहीं, कोई बात नहीं, centre of mass चल रहा है और इंटीग्रेशन नहीं जानते हो, खैर कोई बात नहीं, पढ़ लोगे जाके, जाओगे बेसिक मैथमेटिक्स में इंटीग्रेशन है उसको सर्च करके निकाल लोगे और पढ़ लोगे, समझ गया? तो x का लोअर लिमिट क्या होगा? जीरो। जीरो से लेके एक्स एल तक वेरी कर रहा है, और नीचे में भी जीरो से लेके एल तक। लेमडा लेमडा काट दे, काट दीजिए सर। डीएक्स डीएक्स को भी ना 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 ना, ये सब गलती मत करना, डीएक्स डीएक्स को नहीं काटना है, लेमडा लेमडा को कट कर देते हैं। तो ऊपर में क्या बचा? एक्स डीएक्स बचा जीरो से लेके एल तक, और नीचे में बचा डीएक्स जीरो से लेके एल तक। तो इसको ठीक से देख लो, एक्स यू एम बराबर क्या हो जाएगा? एक्स यू एम बराबर हो जाएगा, ऊपर वाला क्या होगा? एक्स स्क्वायर बटा two, x square by two, limit रहेगा जीरो से लेके एल, नीचे क्या आएगा? डी एक्स का हो जाएगा एक्स, लिमिट कहाँ रहेगा? जीरो से लेके एल। बहुत बढ़िया, अब इसका वैल्यू रख देंगे, लिमिट ई वाला यहाँ रख देंगे, एल स्क्वायर बाय टू आ जाएगा, माइनस ये रख देंगे इसमें जीरो स्क्वायर बाय टू हो जाएगा, ऊपर वाला काम का खत्म, नीचे वाला कर लेते हैं, ये इसको रख देंगे एल, ये इसको रख देंगे माइनस जीरो, तो ऊपर में क्या आया? एल स्क्वायर बाय टू, यानी कुल मिला के कितना आया? एल बाय टू आया।
ये तो आना ही था ना, रॉड यूनिफॉर्म है तो centre of mass कहाँ आएगा, बीच में ही आएगा ना, तो ये तो क्लियर हो गया। बीच से इधर नहीं आ सकता है ना उधर हो सकता है, बीच में होगा क्योंकि यूनिफॉर्म रॉड है। ये क्लियर हो गया। अब आगे देखो ध्यान से, बड़ा ही इंटरेस्टिंग चीज आने वाला है। अब हम लोग centre of mass of non uniform rod का समझेंगे। इसको ध्यान से समझना है, इसमें एकदम मैजिक वाली फीलिंग्स आएगी तुमको। चारों सिचुएशन को ध्यान से समझो। इसमें लैम्डा जो है ना वो कांस्टेंट है, और इसमें मान लेते हैं कि lambda directly proportional to x है। एक्स मतलब मान लेते हैं ये एक्स बराबर जीरो है और ये एक्स बराबर एल है। यहाँ पर भी इसका एक्स बराबर जीरो है और ये एक्स बराबर एल है। यहाँ एक्स बराबर जीरो है और x is equal to L है। इसका मतलब क्या हुआ, रॉड की लंबाई कितनी है, रॉड की लंबाई एल है। और इसमें lambda directly proportional to x रहेगा और इसमें lambda directly proportional to x square है और इसमें मान लेते हैं कि lambda directly proportional to x पे पावर थ्री है। तो इसका तो हम लोग निकाल के देखे थे कि centre of mass कहां पर आएगा, बीच में आया था नहीं, ये होगा इसका centre of mass. और यहां से centre of mass कितना दूरी पर हुआ था, एल बट्टा टू दूरी पर, यानी centre of mass की दूरी यहां से कितना होगा, एल बट्टा टू दूरी पर। अब इस केस को देखो, lambda directly proportional to x मतलब समझ सकते हैं कि लैम्डा बराबर प्रोपोर्शन को हटाएंगे तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट यानी इस स्टाइल का कुछ होगा। इसमें लैम्डा बराबर कांस्टेंट का मतलब हुआ कि मास, लैम्डा क्या होता है, मास पर यूनिट लेंथ होता है। इसका मतलब हुआ कि per unit length, unit length में मास जो है ना हर जगह बराबर है। और यहाँ पर क्या है, एक्स अगर बढ़ता है तो मास पर यूनिट लेंथ बढ़ जाता है। अब मास पर यूनिट लेंथ जब बढ़ेगा तो वहां पर मास ज्यादा होगा। तो ज्यादा मास इस साइड है कि ज्यादा मास इस साइड है, इस साइड है। तो इसका मतलब centre of mass बीच से थोड़ा सा इधर आएगा, यानी जिधर मास ज्यादा होगा centre of mass उधर ही होगा। ये समझ में आता है। इसका मतलब centre of mass बीच से थोड़ा सा इधर चला जाएगा, नहीं, तो इसका centre of mass यहां पर है। और उसी प्रकार से इसका भी मान लेते हैं lambda directly proportional to x square है, इसको लिख सकते हैं लैम्डा ऐसा कुछ रहेगा, इसमें लैम्डा बराबर lambda naught into x power three कुछ ऐसा रहेगा। तो centre of mass की दूरी इसमें तो एल बटा टू आया, तो इसमें कितना आएगा बनाना पड़ेगा, बना के चेक कर सकते हैं। चेक तो कर ही लेंगे जैसे सिखाए थे, लेकिन जो मैं बता रहा हूं उसको ध्यान से समझो। क्या करेंगे यहां पर, इसको ऐसे समझ सकते हो, lambda is equal to lambda naught into x power zero. X power zero मतलब वन हुआ, और लैम्डा नॉट मान लेते हैं कोई कांस्टेंट है, तो लैम्डा नॉट लैम्डा बराबर एक कांस्टेंट ही रह गया।
अब देखो यहाँ पर ये कोई कांस्टेंट है और यहाँ एक्स पावर वन है, जब यहाँ पर वन रहेगा तो centre of mass को कर दोगे टू एल बटा थ्री, यहाँ है जीरो तो एल बटा जीरो है तो वन बाय टू, यहाँ है वन है तो टू बाय थ्री, तो इस यहाँ centre of mass बोलो, सेंटर से थोड़ा सा इधर आएगा तो centre of mass कितना दूरी पर होगा, तो दो है तो कितना होगा, थ्री एल बाय फोर होगा। अब तो समझ में आ गया होगा यहाँ से centre of mass कितना दूर पर होगा। centre of mass मान लेते हैं यहाँ पर है, ये किसकी दूरी बता रहा हूं मैं, centre of mass की दूरी बता रहा हूं, यानी पूरे रॉड का centre of mass यहां पर मैंने माना, तो उसकी दूरी यहां से थ्री एल बटा फोर होगा, यानी वन है तो टू बाय थ्री, टू है तो थ्री बाय फोर, और थ्री है तो यस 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 कितना दूर, फोर, थ्री है तो फोर एल बाय फाइव, यहां से यहां दूरी होगा। अब एक बात ध्यान से देखो, ये जीरो पॉइंट फाइव है, यानी इससे ये जीरो पॉइंट फाइव है, अब ये देखो इससे थोड़ा सा ज्यादा होगा ना, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स है, नहीं इसका मतलब इससे ज्यादा ये है। इसको देखो तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, यानी इससे भी ज्यादा ये हो गया। अब इसको देखो तो ये जीरो पॉइंट एट है। हम्म, तो इसका मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि लेमडा अगर कांस्टेंट रहेगा तो बीच में रहेगा और lambda directly proportional to x होगा तो centre of mass थोड़ा सा इधर जाएगा और पावर बढ़ेगा तो centre of mass थोड़ा और उधर जाएगा, और पावर बढ़ेगा तो थोड़ा centre of mass और उधर जाएगा। यानी एक्स पे पावर बढ़ने से centre of mass की दूरी बढ़ते जाता है। इसका ग्राफ ड्रॉ करना है मुझे, किसका ग्राफ ड्रॉ करना है, इसका। ये ओरिजिन है और ये मान लेते हैं एन है और ये मान लेते हैं एक्स सी एम है। एन यहाँ पर क्या है, तो मानते हैं लैम्डा जो है ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स पे पावर एन है, यानी एन का मान, जैसे यहाँ पर एन का मान है जीरो, तो centre of mass कहाँ पर आएगा, कहाँ पर आएगा, ये एल है, तो कहाँ पर आएगा centre of mass, L by two आएगा। यानी अगर एन बराबर जीरो रहेगा तो centre of mass होगा एल बटा टू दूरी पर, यानी एन बराबर जब जीरो रहेगा तो centre of mass L बटा टू दूरी पर होगा। एन का मान अगर वन कर दिए तो centre of mass point six six पर थोड़ा सा, यानी एन का मान अगर वन कर देते हैं तो centre of mass थोड़ा सा ऊपर चल जाएगा, एन का मान दो करते हैं centre of mass थोड़ा और ऊपर चल जाएगा, एन का मान थ्री कर देंगे centre of mass थोड़ा और ऊपर चल जाएगा, एन का मान फोर कर देंगे centre of mass और ऊपर चल जाएगा। यानी एन का मान अगर एक हजार कर देंगे तो centre of mass का दूरी एल से ज्यादा होगा कि कम, कितना भी रहेगा तो centre of mass L से कम ही ना होगा, इसी रॉड में ना कहीं centre of mass होगा। तो इसका मतलब centre of mass की दूरी यहां से मैक्सिमम कितना जा सकता है, एल जा सकता है, उससे आगे बिल्कुल नहीं जाएगा। तो इसका मतलब centre of mass का ग्राफ कैसा होगा, ऐसा होगा।
यस, समझ में आया? इसका मतलब एन का मान बढ़ाते चलेंगे, यानी पावर बढ़ाते चलेंगे तो centre of mass की दूरी, पावर जब जीरो रहेगा तो centre of mass L बटा टू होगा, और पावर अगर बढ़ाते गए तो centre of mass की दूरी बढ़ते चलेगा और मैक्सिमम कितना दूर तक जाएगा, एल दूरी तक जाएगा। तो क्या ये फंडा क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? यस। चलो आगे देखते हैं। जब तक कुछ सवाल नहीं कर लेंगे ना, फंडा तो क्लियर होगा नहीं, तो इसलिए कुछ सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन एक रॉड है, रॉड की लंबाई एल है और उस रॉड का मास पर यूनिट लेंथ दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? मास पर यूनिट लेंथ। ये है मास पर यूनिट लेंथ, ध्यान रहे। और कह रहा है कि बॉडी का मास बताओ कितना होगा और centre of mass का पोजीशन बताओ। क्या करेंगे, मास यहां पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, मास पर यूनिट लेंथ जो है ना कांस्टेंट नहीं है, तो इसका मतलब centre of mass बीच में तो आएगा ही नहीं। दूसरी बात है कि lambda directly proportional to x है भी नहीं, तो उस फार्मूला को भी यहां लगा नहीं सकते हैं। तो क्या करेंगे, एकदम अपना बिंदास कॉन्सेप्ट लगाएंगे। ये वाला एक्स सी ओ एम बराबर यानी एक्स centre of mass बराबर डी एम इंटू एक्स और डिवाइडेड बाय डी एम, इस तरह से इंटीग्रेट करना, ये वाला फार्मूला लगाएंगे। तो इसका मतलब सबसे पहले तो डी एम निकालना पड़ेगा। डी एम, डी एम कैसे निकालेंगे, बहुत आसान है। यहां से क्या करेंगे, एक्स दूरी जाएंगे और एक्स दूरी पर एक छोटा सा पार्ट डी एक्स कट कर लेंगे और इस डी एक्स पार्ट का डी एम निकाल देंगे। डी एम मतलब इस छोटा सा लेंथ का मास। तो क्लियर हो गया ना, लैम्डा इंटू डी एक्स हो जाएगा। Yes yes yes, lambda into d x मतलब मास पर यूनिट लेंथ लैम्डा है, डी एक्स लंबाई का मास लैम्डा इंटू डी एक्स, यानी पर यूनिट लेंथ अगर मास लैम्डा है तो डी एक्स लेंथ का मास लैम्डा डी एक्स हो जाएगा। या ऐसे भी लैम्डा, या ऐसे भी हम लोग जानते हैं ना, lambda is equal to D M by d x जानते हैं, तो d M is equal to lambda into d x, ऐसे भी निकल जाएगा। हम्म, अब लैम्डा का मान भी तो बैठाना पड़ेगा। लैम्डा कितना है, ए प्लस बी एक्स है, तो लैम्डा का मान बैठा तो a plus b x into हो जाएगा डी एक्स, तो ये हो गया मेरा डी एम। तो पहले एम निकाल लेते हैं, नहीं पहले एम निकाल देता हूं। देखो d M is equal to, d M is equal to a plus b x into d x है, तो m बराबर क्या होगा, dm को इंटीग्रेट करना होगा, बिल्कुल सही। तो dm को इंटीग्रेट करेंगे तो a plus b x into d x integrate करेंगे। लिमिट कहाँ से कहाँ ले, x यहाँ पर वेरिएबल है, dx लगा हुआ है तो इसका मतलब x है वेरिएबल, x में d लगा हुआ है यानी dx है, तो x यहाँ वेरिएबल है, तो x का लोअर लिमिट यानी x का वैल्यू मिनिमम कितना होगा, जीरो, x का वैल्यू मैक्सिमम कितना होगा, l। यहां से आ जाएगा हमको। क्या करेंगे, a into d x integration तो अब आ गया होगा, वीडियो लेक्चर देख लेना। A into D x का इंटीग्रेट करेंगे तो ए एक्स हो जाएगा। अब बी एक्स डी एक्स है तो बी एक्स डी एक्स है तो एक्स स्क्वायर बटा टू हो जाएगा, और ऐसे ऐसे कर देंगे और जीरो से लेके एल कर देंगे। इज इक्वल टू क्या होगा, ये वाला यहाँ रख देंगे ए एल, अब प्लस ये वाला यहाँ रख देंगे बी एल स्क्वायर बटा टू। ये हो गया मास का वैल्यू। अगर बोलता मास निकालो तो ये निकाल देते। और दूसरा बोल रहा है कि centre of mass का पोजीशन निकालो, तो वो यहीं से निकाल देंगे। क्या करेंगे, एक्स यू एम बराबर डी एम का वैल्यू फिट करो। डी एम का वैल्यू कितना होगा, A plus B x into d x, और, और ये तो डी एम का वैल्यू है ना, इंटू एक्स भी तो करना है। यस कर दिए। लिमिट कहां से कहां रख दे, एक्स का लिमिट जीरो से लेके एल तक। नीचे कर देंगे डीएम, डीएम को तो कर चुके हैं हम लोग ने, कर देते हैं फिर भी, A plus B x into d x और जीरो से लेके एल तक। अब इसको करना है इंटीग्रेट, नेक्स्ट पेज में थोड़ा सा कर लेते हैं, अगला पेज में ध्यान से देखो। ये था, इसको आगे प्रोसीड करते हैं हम लोग। देखो इसको पहले गुना कर लेते हैं, ए प्लस बी एक्स सीधा कर लेते हैं इंटू एक्स, उसके बाद है डी एक्स, जीरो से लेके एल तक। नीचे में है A plus B x into d x, zero से लेके एल तक। बहुत बढ़िया। अब क्या करेंगे, ए इंटू एक्स हो जाएगा, इंटीग्रेट करेंगे तो ए इंटू एक्स को इंटीग्रेट करेंगे तो ए एक्स स्क्वायर बटा टू आएगा। अब बी एक्स डी एक्स है, बी एक्स डी एक्स यानी बी एक्स स्क्वायर होगा, यहां करेंगे तो बी एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा b x cube by three.
यस यस यस, जीरो से लेके एल तक, नीचे आ जाएगा, नीचे आ जाएगा ए इंटू एक्स, अब बी एक्स डी एक्स था तो b x square by two आएगा, जीरो से लेके एल तक। अब ऊपर में एल का वैल्यू लिमिट रख देते हैं, एक्स यू एम बराबर A L square by two plus B L cube by three, नीचे करेंगे ए, अब ये जीरो रख देंगे तो इसमें जीरो रखेंगे, इसमें जीरो रखेंगे, जीरो आ जाएगा, उसको छोड़ देता हूँ। A L plus B L square by two आ जाएगा, इज इक्वल टू, ऊपर वाला पहले कर लेते हैं, तो देखो three A L square, three A L square plus two B L cube, LCM कितना आएगा, सिक्स आ जाएगा। बहुत बढ़िया। अब इसका देखो, इसको कर देंगे two A L, two A L plus B L square और डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा, टू आ जाएगा, ये दो से कर कैंसिल हो जाएगा। अब इसमें एक चीज और देखो, इसमें ऊपर में एल स्क्वायर कॉमन ले लो, एल स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ कितना बच जाएगा, three A plus two B L, two B L बचा, डिवाइडेड बाय ए सिक्स है, थ्री बच जाएगा। यहाँ से हम कॉमन ले लेते हैं एल, एल कॉमन लेते हैं, तो एल कॉमन ले लेंगे तो बच जाएगा two A, two A plus B L, और यहाँ से एक एल को कैंसिल कर सकते हैं तो बच जाएगा एल बाय थ्री, ऊपर में आएगा three A plus two B L divided by two A plus B L. Concept clear हुआ कैसे निकाला जाता है? प्रैक्टिस करोगे हो जाएगा, लेकिन अब तक मैजिक नहीं आया, थोड़ा सा मैजिक आया था। सेंटर ऑफ मास रट का डायरेक्ट बता सकते थे, अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स होगा, directly proportional to x square होगा वो वाला केस में, लेकिन असली मैजिक तो अभी बाकी है मेरे बच्चे, इंतजार करो थोड़ा सा और। नेक्स्ट पेज करता हूं, मैजिक की शुरुआत होने वाला है। क्वेश्चन को एक बार फिर से देख लेते हैं क्या रिजल्ट आया वो भी। लैम्डा इज इक्वल टू कितना था, ए प्लस बी एक्स था, और यहाँ एक्स बराबर जीरो और यहाँ एक्स बराबर एल। ध्यान से समझो, एकदम मैजिक आने ही वाला है। आंसर क्या आया अभी, आंसर आया x centre of mass is equal to, ये आया था result. Lambda is equal to कितना है यहाँ पर, ए प्लस बी एक्स।
पढ़ने आता है? यस। क्या मजा लो, lambda is equal to A plus B X है। हम्म, देखो अगर ये b बराबर जीरो होता, सोच के देखो, अगर ये b बराबर जीरो होता तो लैम्डा बराबर a होता, बराबर कांस्टेंट होता, तो, तो एक्स सी एम बराबर एल बाय टू होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? होना तो चाहिए। जरा चेक करके देखो होता है क्या, करके देखो। B बराबर जीरो देखो, देखो अगर इसमें b बराबर हम जीरो कर देंगे तो x centre of mass क्या होता है, क्या होता है? B बराबर जीरो यानी ये जीरो ये जीरो, यहां पर जाएगा टू ए बटा थ्री ए बटा टू बी, यानी एल बटा थ्री था और यहां हो जाएगा three A by two A, बराबर हो जाएगा, बराबर हो जाएगा एल बाय टू। अरे ये तो बड़ा मजेदार है। यानी इस तरह का सवाल रहेगा तो हम चेक करके देख सकते हैं, b बराबर जीरो करके चेक करके देखेंगे तो centre of mass L बटा टू पर आया, आना था ना। अगर b बराबर जीरो हो जाएगा तो लेमडा बराबर a होगा, ये यहाँ कांस्टेंट है तो centre of mass L बटा टू होना चाहिए था और हो गया। समझ में आया? हम्म, अब देखो, अब देखो इफ ए बराबर जीरो होता, इफ ए बराबर जीरो यानी लेमडा में लेमडा बराबर ए प्लस बी एक्स था, और अगर ये वाला पार्ट जीरो हो जाता तो lambda is equal to B X हो जाता, यानी एक तरह से lambda directly proportional to X हो गया। तो एक्स सी एम कितना होना चाहिए, एक्स सी एम कितना होना चाहिए, वन है ना, तो टू बटा थ्री होना चाहिए, टू एल बटा थ्री होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए, चाहिए तो जरूर। एक बार देखो तो हो रहा है क्या, देखो इफ, इफ ए बराबर जीरो तो एक्स centre of mass बोलो कितना दूर हो। देखो देखो ए बराबर जीरो करेंगे, कर दो ना, एल बाय थ्री है, ऊपर में ए बराबर zero two B L, two B L, नीचे में बी एल, तो देखो B B cancel, B L B L cancel, ओहो टू एल बाय थ्री तो आ गया। हम्म, ये एक बड़े सवाल को बनाने की शुरुआत है। इस कॉन्सेप्ट को लगाओगे, इसको बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। तो बहुत सारा सवाल को एलिमिनेशन मेथड से ही हम लोग बना सकते हैं। चलो इसकी फील तुझे सवाल बना के करवाता हूं, सवाल भी बनाएंगे और इसकी फील भी दिलाऊंगा तुझे, कैसे जल्दी जल्दी सवाल बनता है इसकी तुझे फील भी आएगी और तुमको मैजिक वाली फीलिंग्स आएगी थोड़ा थोड़ा।
चलते हैं म्यूजिक की तरफ, मतलब न्यूमेरिकल्स की तरफ। चलो, ये सवाल जेईई मेन 2008 का क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज करके खुद से ट्राई करो। क्वेश्चन में दिया हुआ है ये थीन मतलब पतला रॉड ऑफ लेंथ एल है, लाइंग अलोंग एक्स एक्सिस। ये कोई रॉड है, ये पतला है और एक्स एक्सिस की तरफ है। इसका इंड जो, एक इंड जो है ना एक्स बराबर जीरो पर है और दूसरा एंड जो है ना एक्स बराबर एल पर है, और इधर एक्स एक्सिस पर ये रॉड लाई कर रहा है, ठीक है। हम्म, इट्स लीनियर डेंसिटी, लीनियर डेंसिटी मतलब मास पर यूनिट लेंथ यानी मास बाय लेंथ वेरी करता है विथ एक्स, एक्स के साथ, यानी एक्स बदलेगा तो लीनियर मास डेंसिटी बदलेगा इस प्रकार से। यानी इसका जो लेमडा है ना, कह सकते हो के इंटू एक्स पे पावर एक्स बाय एल पे पावर एन है। ध्यान रहे कांस्टेंट से हमको कोई लेना देना नहीं होता, क्योंकि कांस्टेंट कट जाता है, देखे थे हम लोग, तो कांस्टेंट से कोई मतलब नहीं है। हम्म, किस चीज का याद दिला रहा है तुमको, समझ में आ रहा है? चलो, where n, n can be zero, n, n अगर जीरो होगा तो लेमडा कांस्टेंट हो जाएगा, और एनी पॉजिटिव नंबर, अच्छा लगता है वही चीज बोल रहा है, if the positive position axiom of the centre of mass of the rod is plotted against n, यानी इधर centre of mass का पोजीशन है और इधर एन का है, इधर क्या है centre of mass का पोजीशन है और इधर है एन का, लिख देता हूं, इधर centre of mass, इधर एन, इधर centre of mass और इधर एन का पोजीशन। तो कौन सा ग्राफ होगा इसका आंसर? हम लोग इसमें एक्सपर्ट हो चुके हैं, कौन सा होगा? यस क्लियर है, कम से कम तो एल बटा टू होगा ना। एल बटा टू कब होगा? जब लेमडा कांस्टेंट होगा। और उसके बाद एन का मान बढ़ाएंगे तो centre of mass क्या होगा? एन, एन बढ़ेगा तो मतलब इधर के तरफ भारी होते चलेगा, तो centre of mass उधर के तरफ चलते रहेगा और एल से तो आगे जाएगा नहीं और एल बटा टू से कम भी होगा नहीं। समझ में आ गया? तो कौन सा आंसर होगा? Yes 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 yes, B वाला। तो अब देखते हैं नेक्स्ट, जेईई मेन 2020 का क्वेश्चन है, इसको ध्यान से समझो, कॉन्सेप्ट को कोशिश करोगे समझने का। देखो वही एलिमिनेशन मेथड, ए बराबर जीरो या बी बराबर जीरो करके चेक कर सकते हैं। यहां पर क्या दिया हुआ है? दिया हुआ है linear mass density, rod of length L has an non uniform linear mass density. अब देखो हमेशा हम लोग लेमडा से करते थे, यहाँ रो से कर दिया है, तो क्या करोगे, क्या करोगे? एग्जामिनर का मन है, Lambda is equal to A plus B X by L का स्क्वायर है। Very good. Where A and B are constant and X जो है ना जीरो एंड एल के बीच में, कहने का मतलब है कि ये अगर रड है, ये एक्स बराबर जीरो है तो एक्स बराबर एल है, एकदम पूरा क्लियर समझो। तो एक्स का मान जीरो से बड़ा और एल से छोटा होगा, वही इसमें एक्स है। The value of X, X for the centre of mass of the rod is, यानी centre of mass का दूरी कितना होगा, यानी एक्स का वैल्यू जहां centre of mass होगा वो ब-, कितना होगा। यानी मान लेते हैं यहाँ पर centre of mass होगा, तो centre of mass के लिए जो एक्स होगा ना वो कितना होगा ये पूछ रहा है, जिसमें ऑप्शन में दिया हुआ है। अब क्या करना है, सोचना है कॉन्सेप्ट के बारे में। क्या कॉन्सेप्ट बताए थे, देखो अगर यहाँ बी बराबर जीरो होता, बी बराबर जीरो होने पर एक्स centre of mass बराबर, देखो ये अगर जीरो होता तो मास पर यूनिट लेंथ कांस्टेंट हो जाएगा, हम्म। तो centre of mass कितना दूर पर होता, एल बटा टू दूरी पर। सही बात है। अब देखो अगर ए बराबर जीरो होता, ए बराबर जीरो होता तो मास पर यूनिट लेंथ जो रो से डिनोट किया है, यही रो है, मास पर यूनिट लेंथ है, रो एक्स मतलब मास पर यूनिट लेंथ का वैल्यू एक्स पे डिपेंड करता है। ये लिखने का स्टाइल है, टेंशन मत लो। रो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये तो जीरो दे दिए ना, तो हो जाएगा बी एक्स बाय एल का स्क्वायर। जैसा कि मुझे पता है कि कांस्टेंट पर दूरी डिपेंड नहीं करता है, तो ऐसे सिचुएशन में एक्स centre of mass बराबर कितना आना चाहिए, एक्स पे पावर दो है तो कितना होता, थ्री एल बाय फोर आना चाहिए। यस, तो इसी को हम इसमें चेक करके देख सकते हैं, उसको बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। यानी इसको इसमें चेक करके देखेंगे और ऑप्शन को एलिमिनेट करते चलेंगे, जिसमें ये सेटिस्फाई हो जाएगा वो वाला मेरा आंसर हो जाएगा। है ना गजब का ट्रिक। सवाल को बनाना नहीं पड़ेगा, कहने का मतलब सवाल बनाने की बात नहीं है, सोचने की बात है। सोचो सोचो, ठीक से सोचो। अब देखो कौन अच्छा लग रहा है, बी बराबर जीरो, बी बराबर जीरो करेंगे तो centre of mass L बटा टू होगा, यानी बी बराबर जीरो करके देखो centre of mass L बटा टू किसमें आता है। बी बराबर जीरो इसमें कर देंगे तो ये एल, एल बटा एल तो यहाँ है, एक बटा दो आ रहा है क्या, देखो तो नहीं आएगा, थ्री है तो आएगा ही नहीं। बी बराबर जीरो करेंगे तो ये भी दो नहीं आएगा क्योंकि तीन है, तीन किसी से कटेगा नहीं। यहाँ भी अगर बी बराबर जीरो दे देंगे तो तीन तीन कैंसिल हो जाएगा, एक बटा दो आ जाएगा, एकदम ये वाला आंसर हो सकता है। ये में देखो बी बराबर जीरो करेंगे, दो दो कैंसिल, तीन तीन कैंसिल, ये जीरो हो गया ना, दो दो कैंसिल, तीन तीन कैंसिल, एल आ जाता, ये नहीं होगा, यानी, यानी इसके ही होने का चांस है और यही होगा ही। दोबारा चेक कर लेते हैं।
एग्जामिनेशन हॉल में तो डायरेक्ट इस तरह से आएगा, टिक लगा के निकलते चलो। अगर ए बराबर जीरो होता तो थ्री एल बटा फोर आना चाहिए था centre of mass की दूरी। तो एकदम अभी फील लो, फील एकदम अंदर से। ए बराबर जीरो करेंगे तो जीरो करेंगे तो ये जीरो हो गया, तो बी बी जीरो हो गया, वन थ्री बटा टू आता नहीं है, थ्री एल बटा फोर हुआ। अगर ए बराबर जीरो करेंगे तो चार बटा नौ आ जाएगा, ये भी नहीं हुआ। ए बराबर जीरो करेंगे तो थ्री ये बी बी वन हो गया, थ्री एल बटा फोर, यस इसमें भी आ रहा है, एकदम मस्त ट्रिक है, मजा आया। इसको बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। क्या बोलते हैं इसको? एलिमिनेशन मेथड। हाँ एक और बात, अगला सवाल पर जाने से पहले इसको बना के भी देख सकते हो, तो खुद से ट्राई करोगे कि मैं कर दूं। चलो एक बार मैं और करके तुमको दिखाता हूं, ध्यान से देखो। चलो सॉल्व करके देख लो। ये दिया हुआ है, ये है हमारा रॉड, ये x is equal to zero है और ये x is equal to L है, तो x का मान जीरो एंड एल के बीच में होगा। यहां से हमने x दूरी पर क्या कर दिया, एक छोटा सा पार्ट कट कर लिया जिसका की लंबाई है dx और इसका मास है dm। dm बराबर क्या होगा, मास पर यूनिट लेंथ, और गुना लेंथ कर देंगे तो हो जाएगा। ये मास पर यूनिट लेंथ है, ध्यान रहे क्या है, ये है मास पर यूनिट लेंथ, ये मास पर यूनिट लेंथ है। तो डीएम बराबर क्या हो गया, mass per unit length into length. ये लेमडा है, एक तरह से लेमडा है, कंफ्यूज नहीं करोगे। तो इसका वैल्यू रख दो, ए प्लस बी या एल स्क्वायर हो जाएगा, ऊपर में एक्स स्क्वायर हो जाएगा, अलग कर देता हूँ, इंटू हो जाएगा डी एक्स। ये हो गया मेरा डीएम। इसलिए एक्स सी एम बराबर क्या होगा, एक्स centre of mass बराबर डीएम इंटू एक्स करेंगे, जीरो से लेके एल तक, और डिवाइडेड बाय डीएम कर देंगे, जीरो से लेके एल तक। डीएम का वैल्यू फिट करो, A plus B X square by L square into D X. D M का वैल्यू आया, गुना एक्स करेंगे ना, और डिवाइडेड बाय डीएम का value A plus B X square by L square into D X है। जीरो से लेके एल तक जाएंगे, जीरो से लेके एल तक जाएंगे। अब देखो ए इंटू एक्स है ना, तो जाएगा A X square by two. देखो बी एक्स स्क्वायर है, इधर एक्स क्यूब आ गया तो बी एक्स क्यूब, ये तो पहले से था उसको छोड़ देता हूँ। बी एक्स क्यूब हो गया ना, एक्स क्यूब, तो एक्स पे पावर फोर बाय फोर लिखना है यहाँ पर, हम्म, सही है। जीरो से लेके एल जाएंगे, डिवाइडेड बाय नीचे आएगा ए इंटू डी एक्स है तो यानी ए एक्स बन गया, और बी एक्स स्क्वायर है तो B x cube by three हो जाएगा, एल स्क्वायर पहले से है। जीरो से लेके एल तक जाएंगे।
वैल्यू इसको रख दो मान, यहाँ रख देता हूँ, इज इक्वल टू आएगा, ये रख दो A L square by two plus B L पे power four divided by four L square, नीचे A L plus B, B L cube बटा three L square, B L cube by three L square. Solve कर लो, टू ए एल स्क्वायर अब प्लस ये तो कैंसिल हो जाएगा ना, एल स्क्वायर बचेगा यहाँ पर, नहीं दो, दो को कैंसिल होगा, दो को बचेगा। नीचे में क्या हुआ, नीचे में इसमें से दो कैंसिल होके एक बच जाएगा, यहाँ एल बचेगा, यहाँ हो जाएगा three, three A L plus B L बचेगा यहाँ पर। अब एक और बात है, यहाँ इसका एलसीएम में कितना हमको बचा, ऊपर का एलसीएम में एक बटा चार है ना, और इसका एलसीएम में थ्री है तो थ्री ऊपर चला गया, हम्म, थ्री ऊपर चला गया नीचे से ऊपर। अब देखो एल, इसमें से एल कॉमन ले लेते हैं तो टू ए प्लस बी, और थ्री पहले से था तो थ्री एल बाई फोर हो गया, नीचे में कितना बच जाएगा, बच जाएगा थ्री ए प्लस बी। यही ना ऑप्शन सी था, चेक कर लो, हैंड रिटन नोट्स है ना साथ में रखे हो ना, यस, इसको हमेशा साथ में रखना है, पता है ना। देखो ऑप्शन नंबर सी में देखो यही है, ऑप्शन नंबर सी में three by four two A plus B divided by three A plus B into L, yes C वाला ऑप्शन दिया हुआ है। अब हम लोग अगला सवाल करेंगे। ये सवाल एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का है, इसको वीवीआई कर लो, वीवीआई। उसी प्रकार से लिखा हुआ है कि मास पर यूनिट लेंथ जो है ना, non uniform, the density of non uniform rod of length one metre is, rod का लेंथ जो है ना वन मीटर, यानी एल बराबर वन मीटर यहाँ दिया हुआ है, और ये मास पर यूनिट लेंथ है, रो से डिनोट किया है। क्या करोगे, मन कर दिया है रो से डिनोट करने का तो कर दिया। इज इक्वल टू कितना, A into one plus B X square है, तुरंत बन जाएगा ना, where A and B are constant, X का मान जीरो से वन के बीच में, यानी एल के जगह वन है। तो centre of mass रड का कहां पर होगा, क्या करेंगे देखो, अगर ये जीरो होता तो एक्स centre of mass बराबर कितना आना चाहिए था, एल बटा टू आना चाहिए, एल बटा टू आना चाहिए ना, हम्म यस, तो करके देखो ना। देखो b बराबर जीरो इसमें करेंगे, थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, वन बटा टू आएगा। L के मतलब यहाँ वन है, L के जगह यहाँ पर कितना है, वन है। तो b बराबर जीरो करेंगे तो दो दो कैंसिल, एक बटा दो आ रहा है। B बराबर जीरो करेंगे तो ये आठ बटा नौ, b बराबर जीरो करेंगे तो ये नौ बटा आठ, b बराबर जीरो करेंगे तो ये ट्वेल्व बाई सिक्स, दो, यही हो गया नहीं। हम्म, मजा आ रहा है, बना के भी देख सकता था, है ना। ये सवाल देखो एम्स 2015 का है। ये क्वेश्चन तो डायरेक्ट बना दोगे, डायरेक्ट छू मंतर। मास पर यूनिट लेंथ जो है ना, rho naught x square by L square है, यानी directly proportional to x square है। तो एक्स centre of mass कितना आना चाहिए, कितना आना चाहिए, directly proportional to x square है, दो है तो कितना हो जाएगा, थ्री एल बटा फोर। इस सब में हम लोग माहिर हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसको देखो, वीडियो को पॉज करके ध्यान से पढ़ोगे। जेईई मेन 2015 में है, इसमें एलिमिनेशन मेथड यूज नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ए एंड बी के बीच में रिलेशन ही पूछ रहा है, यानी जिसको जीरो कर सकते तो उसको करना नहीं है, क्योंकि उसके बीच में रिलेशन पूछ रहा है। तो इसको जरा सा सावधानी से बनाओगे, इसको बनाना पड़ेगा जैसे बनाते थे। तो centre of mass की दूरी निकालोगे और उसको क्या कर दोगे, कर दोगे सेवन एल बटा ट्वेल्व पर लाई करता है। खुद से कर लोगे, कौन सा आंसर होगा, B is equal to two A. इसमें भी सॉल्यूशन दिया हुआ है, दिक्कत होगा तो इसमें देख लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखो, इसमें एलिमिनेशन मेथड नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि ए बराबर दो दे दिया है। देखो लेमडा बराबर टू प्लस एक्स है ना, तो दो को तो जीरो कर नहीं सकते हैं, ए वेरिएबल्स रहता है ना तब उसको हम लोग जीरो कर सकते हैं। इसमें दो को जीरो कर नहीं सकते हैं, इसलिए एलिमिनेशन इसमें मेथड, इसमें एलिमिनेशन मेथड नहीं लगाएंगे, खुद से कर लोगे, इसमें भी दिया हुआ है, देख लोगे। नेक्स्ट ये क्वेश्चन देखो, नीट 2002 में पूछा हुआ है, ये भी बहुत आसान है। ये रॉड का लेंथ जो है ना तीन मीटर है, L is equal to three metre है, and its mass mass acting per unit length is directly proportional to distance, यानी lambda directly proportional to x है। From of its end, its centre of gravity यानी centre of mass from that end will be at. बहुत आसान है, एक्स पावर वन है ना, तो एक्स सी एम बराबर कितना हो जाएगा, वन है तो कितना होगा टू बटा थ्री, एक है तो दो बटा तीन ना, तो टू बाय थ्री एल के जगह रख दो थ्री, तो क्या होगा दो आंसर आ जाएगा, दो मीटर। कैसा लगा, मजा आया? वेरी गुड। चैनल पर बने रहो, ढेर सारा ट्रिक सीखोगे। पूरा वीडियो अगर देख लेते हो ना सिलेबस का, तो सवाल बहुत आसानी से बनाना सीख जाओगे, थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।